M M S कांड के बाद विवादों में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। आखिर कौन है इस यूनिवर्सिटी के मालिक? कैसे खड़ा किया इतना बड़ा साम्राज्य? पंजाब के मोहाली में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की एक छात्रा पर दूसरी लड़कियों के आपत्तिजनक वीडियो बनाने के आरोप हैं। इसको लेकर जोरदार हंगामा हो रहा है। ऐसे भी दावे हुए कि आरोपी छात्रा ने कई लड़कियों की आपत्तिजनक वीडियो और फोटो लेकर अपने बॉयफ्रेंड सनी मेहता को भेजा। इस मामले में आरोपी लड़की, उसका बॉयफ्रेंड सनी मेहता के अलावा एक अन्य युवक रंकज वर्मा पुलिस की रिमांड पर है, जिनसे पूछताछ की जा रही है। इस घटना के बाद यूनिवर्सिटी प्रबंधन पर भी सवाल उठ रहे हैं। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी भी लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। कई एकड़ में फैले इस यूनिवर्सिटी से भी विवाद जुड़ते रहे हैं। एन वी टी की रिपोर्ट के मुताबिक चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने बहुत कम समय में ही काफी नाम कमाया है। इस यूनिवर्सिटी की स्थापना दो हज़ार बारह में की गई थी। इसकी स्थापना करने वाले satnam singh sandhu का भी काफी नाम है। काफी कम उम्र में satnam singh sandhu ने बड़ा नाम कमाया है। उनकी सफलता किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। Satnam Singh Sandhu Chandigarh welfare trust और न्यू इंडिया डेवलपमेंट फाउंडेशन के संरक्षक भी हैं। satnam singh sandhu शुरुआती दिनों में किसान थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने दो हज़ार एक में शिक्षा के क्षेत्र में कदम रखा। वो मोहाली में चंडीगढ़ ग्रुप ऑफ कॉलेज का हिस्सा बने। उन्होंने एशिया में सबसे तेज गति से बढ़ने वाले प्राइवेट विश्वविद्यालय चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की स्थापना की। satnam singh sandhu ने खुद ज्यादा पढ़ाई नहीं की थी, लेकिन उन्होंने पंजाब में एक बड़े संस्थान को खोलने का सपना देखा और उसे पूरा भी किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सतनाम सिंह ने चंडीगढ़ के करीब लांडरा में एक इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की। इसके लिए साल दो हज़ार में उन्होंने पंचानवे लाख रुपए का लोन लिया था। उनका कॉलेज धीरे धीरे लोकप्रियता हासिल करने लगा, जिसके बाद सतनाम सिंह ने दो हज़ार बारह में चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की स्थापना की। ये university Q S world ranking दो हज़ार तेईस में भारत के इकतालीस शैक्षणिक संस्थानों की लिस्ट में भी शामिल हो चुका है। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की स्थापना के बाद इसने सफलता के नए मुकाम हासिल किए, लेकिन satnam singh sandhu से भी विवाद जुड़ते रहे। पंजाब विश्वविद्यालय की एक उप समिति ने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के नाम पर आपत्ति जताई थी। उप समिति का कहना था कि निजी संस्था का नाम चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी होने से छात्रों के बीच भ्रम की स्थिति पैदा हो रही है। वक्त गुजरने के साथ ये मामला शांत हो गया। satnam singh sandhu का राजनीतिक दलों से भी रिश्ता रहा है। उनके सभी पार्टी के बड़े नेताओं से अच्छे रिश्ते रहे हैं। satnam singh sandhu पंजाब के फिरोजपुर में एक छोटे रसूलपुर गांव में पैदा हुए थे।
उनके पिता एक किसान थे। उन्होंने खुद किसान के तौर पर शुरुआत की, लेकिन बाद में सतनाम सिंह संधू ने शिक्षा के क्षेत्र में कुछ काम करने का फैसला लिया और आज सतनाम सिंह संधू शिक्षा के क्षेत्र में एक बड़ा नाम है। हालांकि इन दिनों एमएमएस लीक मामले को लेकर चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी सुर्खियों में बना हुआ है और प्रदर्शन करने वाले छात्रों ने यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट पर कई आरोप लगा दिए हैं और कहीं न कहीं इन आरोपों की आंच सतनाम सिंह संधू तक भी पहुंची है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।